Subscribe to our channel, press the bell icon that you can get every update instantly.
नमस्कार दोस्तों, तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं about spoken English and broken English. तो इसको हम पढ़ेंगे कैसे? सबसे पहले हम ऑथर के बारे में देखेंगे, उसके बाद हम इसके टेक्स्ट को रीड करेंगे, उसके बाद हम इसकी समरी पढ़ेंगे, जिसके अंदर में हम ये देखेंगे, जिसके अंदर बेसिकली मैंने किया गया है कि इस पूरे टेक्स्ट में से जो जो मेन मेन पॉइंट्स हैं उसे एक सिस्टमेटिक ऑर्डर में सेट किया है, जिससे हमें क्या होगा ना, रिवीजन करने में इसकी आसानी होगी कि जब कभी भी हमको इसे पढ़ना होगा या जस्ट इस टेक्स्ट को पढ़ने के बाद ही हमारा एक बार रिवीजन हो जाएगी उस चीज़ की। उसके साथ ही हम जब जब भी हमें समरी लिखनी होगी या इससे रिलेटेड कोई आंसर लिखना होगा तो हम फिर उन पॉइंट्स को अपने कन्वीनियंसी के हिसाब से उसके अंदर पुट कर सकते हैं। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले अबाउट द ऑथर। तो इस टेक्स्ट के ऑथर हैं जॉर्ज बर्नार्ड शॉ। तो मैं आपको इसके बारे में एक चीज़ बता देता हूँ इस, इस टेक्स्ट को पढ़ने से पहले कि ये एक बेसिकली एक रेडियो कॉन्वर्सेशन है जो कि जॉर्ज बर्नार्ड शॉ की है। और इस कन्वर्सेशन के ऊपर फोकस किस चीज़ के ऊपर किया गया है कि, कि there is no such type of ideal correct English. ठीक है, कोई भी ऐसी परफेक्ट या करेक्ट इंग्लिश नहीं होती है। तो इस इंसान को भी इंग्लिश सीखनी है, इंग्लिश बोलनी है, उसको इस चीज़ पे ध्यान नहीं देना चाहिए कि मैं करेक्ट इंग्लिश बोलूँ, उसे इस चीज़ पे ध्यान देना चाहिए कि मेरी इंग्लिश जो है वो प्रेजेंटेबल हो, वो सामने वाले जो पर्सन है उन्हें समझ आनी चाहिए। ठीक है, तो इस चीज़ के ऊपर इसके अंदर फोकस किया गया है। तो आइए शुरू करते हैं अबाउट द ऑथर। तो इसके ऑथर हैं जॉर्ज बर्नार्ड शॉ। अब जॉर्ज बर्नार्ड शॉ जो हैं वो एक इरिश प्ले राइट हैं। इरिश प्ले राइट यानी कि वो पर्सन जो कि आयरलैंड से बिलोंग करता है, और प्ले राइट का मतलब कि वो पर्सन जो ड्रामा लिखता है, जिसे हम नाटक बोलते हैं या ड्रामा बोलते हैं। ठीक है, तो इरिश प्ले राइट है और साथ ही वो को फाउंडर हैं of London School of Economics. जो जॉर्ज बर्नार्ड शॉ हैं उनकी जो शुरुआती दिनों की या जो फर्स्ट प्रॉफिटेबल राइटिंग का जो एरिया था, यानी कि शुरुआती दौर में वो जिसके ऊपर लिखा करते थे, वो म्यूजिक एंड लिटरेरी क्रिटिसिज्म था, जिसके अंदर उन्होंने बहुत ही अच्छे अच्छे highly articulate piece of journalism लिखे हैं। ठीक है, लेकिन जो इनका मेन टैलेंट था वो था ड्रामा। उन्होंने मोर देन सिक्सटी प्लेस लिखे हैं। उसके साथ ही वो essayist, novelist and short story writer भी थे। इनकी जितनी भी राइटिंग्स हैं उनके अंदर हम एक चीज़ देखेंगे कि इनकी सारी राइटिंग उस टाइम की जो भी सोशल प्रॉब्लम्स होती थी उन सारी सोशल प्रॉब्लम्स के ऊपर बेस्ड होती थी। ठीक है, और इनकी राइटिंग में एक और ख़ास बात ये थी कि वो सारे के सारे सोशल प्रॉब्लम्स के ऊपर एक कॉमेडी के तरीके से, एक तंज, एक व्यंग के तरीके से चीज़ें लिखते थे। ठीक है, उनकी ज़्यादातर राइटिंग आपको जो है वो इसी तरीके की मिलेंगी, जो कि देख पढ़ने में तो कॉमेडी लगेगी लेकिन वो उस टाइम की सोशल प्रॉब्लम्स को दर्शाती होंगी।
जॉर्ज बर्नार्ड शॉ के बारे में एक और ख़ास बात यह है कि ये अकेले ऐसे पर्सन हुए हैं जिनको नोबेल प्राइज़ फॉर लिटरेचर जो कि 1925 में मिला और एकेडमी अवार्ड जो कि 1938 में मिला। मतलब कि कितनी खास बात है इनके बारे में कि ये अकेले ऐसे पर्सन हैं जिनको नोबेल प्राइज़ ऑफ लिटरेचर भी मिला है और जिनको एकेडमी अवार्ड 1938 का वो भी मिला है। और किस चीज़ के लिए मिला है? For his contribution to literature and for his work on the film Pygmalion. Pygmalion के लिए उन्हें एकेडमी अवार्ड मिला था और इनका जो लिटरेचर के अंदर जो वर्क है उसके लिए उन्हें नोबेल प्राइज इन लिटरेचर मिला 1925 के अंदर में। तो आइए शुरू करते हैं इसके टेक्स्ट के साथ। अब इसके टेक्स्ट को हम कैसे पढ़ेंगे कि सबसे पहले तो मैं इसको अपनी लैंग्वेज के अंदर, या फिर आप ऐसे कहिए कि सबसे पहले हम इसके पैराग्राफ को एक सिंपल लैंग्वेज के अंदर समझेंगे, उसके बाद फिर हम इसके पूरे टेक्स्ट को पढ़ेंगे ताकि हमको इसके पूरे टेक्स्ट को एज इट इज़ समझने में आसानी हो। ठीक है, तो जो पहला पैराग्राफ है इसके अंदर G. B. Shaw क्या बोल रहे हैं? G. B. Shaw बोलते हैं कि मैं ऐसा सपोज करके चलता हूँ कि जिनको भी मैं ये रेडियो कॉन्वर्सेशन एड्रेस कर रहा हूँ उनकी मदर टंग इंग्लिश नहीं है, मतलब कि वो लोग इंग्लिश लैंग्वेज के फॉरेन स्टूडेंट हैं। इंग्लिश लैंग्वेज के फॉरेन स्टूडेंट का मतलब कि वो लोग जिनकी मदर टंग इंग्लिश नहीं है, ठीक है, जिनकी जो नेटिव लैंड है वहाँ पर उनकी ओरिजिनल भाषा कुछ और है, इंग्लिश नहीं बोलते वो ओरिजिनली, ठीक है। और वो जो लोग हैं वो सभी ऐसा डिज़ायर रखते हैं कि वो ऐसी इंग्लिश बोलें कि जब कभी भी वो ब्रिटिश कॉमनवेल्थ, ब्रिटिश कॉमनवेल्थ का मतलब होता है वो वो जगह जहाँ पर कभी अंग्रेजों ने राज किया था, ठीक है। तो जब भी वो कभी ब्रिटिश कॉमनवेल्थ या अमेरिका जाएं या वहाँ के रहने वाले लोगों से मिले और इंग्लिश में बोलें तो उन लोगों को हमारी बात समझ लग जाए। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि जो लोग मुझे अभी सुनेंगे वो लोग वो हों जिनकी मदर टंग तो इंग्लिश है बट वो अपने रीजनल डायलेक्ट में इंग्लिश बोलते हो। रीजनल डायलेक्ट मतलब, अब इसको बस आप ऐसे समझ लीजिए कि जैसे आप जिस भी स्टेट में रहते हैं आप एक चीज़ नोटिस करेंगे कि जब आप एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट जाते हैं तो आपकी बोली के अंदर में और वहाँ की बोली के अंदर में थोड़ा बहुत बोलने के तरीके में, शब्दों के उच्चारण में, उनके प्रोनाउंसिएशन में डिफरेंस आ जाता है। जैसे अगर मैं पंजाब की बात करूं तो पंजाब के अंदर एक रीजन के अंदर में किसी और तरीके से पंजाबी बोली जाती है, दूसरे रीजन में किसी और तरीके से बोली जाती है, ठीक है। तो ऐसा होता है। तो एक ही लैंग्वेज के बहुत सारे डायलेक्ट होते हैं। तो क्या हो सकता है कि वो लोग, उनकी मदर टंग तो इंग्लिश है लेकिन वो अपनी रीजनल डायलेक्ट में इंग्लिश बोलते हों, और जब वो इंग्लिश बोलते हो तो उन्हें ऐसा लगता है कि जब कभी भी वो अपने रीजन से बाहर जाकर इंग्लिश बोलेंगे तो उन्हें ह्यूमिलिएट होना पड़ेगा, लोग उनके ऊपर हंसेंगे, उनका मजाक बनाएंगे, ठीक है, उन्हें शर्मिंदा होना पड़ेगा। या फिर उन्हें ऐसा लगता हो कि उनकी इनकरेक्ट इंग्लिश उनके अच्छी एम्प्लॉयमेंट या काम ढूँढने में रुकावट डालती है। और नौकरी मिलती किसको है? जो कि उनके हिसाब से सो कॉल्ड करेक्ट इंग्लिश बोलते हैं। ठीक है, ये पहले पैराग्राफ में है। अब आइए इसको हम रीड करते हैं। तो ये है कि I am now going to suppose that you are a foreign student of English language and that you desire to speak it well enough to be understood when you travel in the British Commonwealth or in America or when you meet a native of those countries, or it may be that you are you are yourself a native but that you speak in a provincial or Konkani dialect, जो हमने बात की ना, अपने रीजनल डायलेक्ट में बात करते होंगे, of which you are a little ashamed and which perhaps prevent you from obtaining some employment which is open to those only who speak what is called correct English. तो ये इसके पहले पैराग्राफ के अंदर था। अब दूसरे पैरे में क्या कहा है? दूसरे पैरे में ऑथर कहते हैं कि चाहे तुम फॉरेनर हो या फिर नेटिव हो, यानी कि चाहे अब ये फॉरेनर और नेटिव इंग्लिश लैंग्वेज के कंपैरिजन में हो रहा है, मतलब चाहे तुम वो लोग हो जिनकी नेटिव लैंग्वेज या जिनका जो मदर टंग है वो इंग्लिश हो, या फिर तुम वैसे लोग हो जो ओरिजिनली कोई और भाषा बोलते हैं लेकिन इंग्लिश बोलना चाहते हैं, ठीक है, यानी कि तुम फॉरेनर हो या फिर नेटिव हो। पहली चीज़ मैं ये बता दूँ कि कोई भी आइडियली करेक्ट इंग्लिश टाइप की चीज़ नहीं है। There is no such thing as ideally correct English, क्योंकि अगर तुम दो ब्रिटिशर्स को भी देखोगे तो वो भी एग्जैक्टली सेम इंग्लिश कभी नहीं बोल पाएँगे, ठीक है। No two Britisher subject speak exactly alike. कोई भी ऐसा नहीं है कि दो ब्रिटिशर्स आपस में बात कर रहे हैं तो वो दोनों के दोनों सेम ही तरीके से एक शब्द को प्रोनाउंस करते हो या सेम ही तरीके से बोलते हो, ठीक है। G. B. Shaw बोलते हैं कि मैं ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग जो कॉरपोरेशन है, ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन का मेंबर हूँ, जिसमें मेरा काम है ये चेक करना कि जिनको कॉरपोरेशन जो हमारी है वो एम्प्लॉय कर रही है, जिनको कॉरपोरेशन काम पे रख रही है, उनकी इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन ठीक है कि नहीं। मतलब कि जो ब्रिटिश आइलैंड जो है उनके लिए role model of correct English speech बन सकते हैं कि नहीं, ठीक है, ये चीज़ है। ये उन ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के मेंबर थे। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है ना कि now whether you are a foreigner or a native, the first thing I must impress on you is that there is no such thing as ideally correct English. कोई भी ऐसी ideally correct English, no two British subjects speak exactly alike, ठीक है। I am a member of committee established by the British Broadcasting Corporation The purpose of deciding how the utterance of speakers employed by the corporation type की चीज़ नहीं है, should be pronounced in order that they should be model of correct English speech for the British island, जो हमने पहले बात की। तो आगे इस पैराग्राफ में वो ये कहते हैं कि अब जिस कमेटी का मैं मेंबर हूँ उस कमेटी के जितने भी मेंबर हैं सारे के सारे बहुत एजुकेटेड पर्सन हैं, जिनकी स्पीच किसी भी सोसाइटी के लिए, मतलब जिस तरीके से वो इंग्लिश बोलते हैं वो किसी भी सोसाइटी के लिए या लंदन में किसी भी एम्प्लॉयमेंट के लिए करेक्ट और रिफाइंड है, यानी बहुत ही अच्छी मानी जा सकती है। हमारे चेयरमैन को, हमारे चेयरमैन जो हैं वो पोइट लॉरिएट हैं और इंग्लिश के वर्ड्स के प्रोनाउंसिएशन के स्पेशलिस्ट हैं। मतलब कि जो इनके चेयरमैन हैं इस कमेटी के, वो खुद एक पोइट लॉरिएट है और साथ ही वो जो किस तरीके से किसी वर्ड को प्रोनाउंस करते हैं उसके स्पेशलिस्ट हैं। हमारे एक मेंबर हैं सर जॉन फोर्ब्स रॉबर्टसन, ठीक है। तो जॉन फोर्ब्स रॉबर्टसन जो हैं वो एक फेमस एक्टर हैं और अपनी ब्यूटी ऑफ स्पीच के लिए जाने जाते हैं। फिर इसी तरीके से मेरी जो बात अगर तुम करो तो मेरा भी पब्लिक स्पीकिंग का एक लंबा एक्सपीरियंस रहा है और मेरा काम था कि मैं जो प्लेज होते हैं उनको डायरेक्ट करता था, था जब, तो जो उसके एक्टर्स होते थे प्ले के, उनके डायलॉग्स को, को ध्यान से देखना कि वो किसी स-, अपने डायलॉग्स को सही तरीके से बोल रहे हैं कि नहीं, ठीक है। तो उस कमेटी के अंदर ऐसे लोग हैं जिनकी इंग्लिश खुद में ही इतनी रिफाइंड है, बट कोई भी इस बात पर राज़ी नहीं होता कि दूसरे पर, पर्सन की प्रोनाउंसिएशन सही है। मतलब हर किसी को जिस तरीके से वो इंग्लिश खुद बोलते हैं या किसी वर्ड को प्रोनाउंस करते हैं उनको वही चीज़ जो है वो सही लगती है। इस पैराग्राफ में दिया हुआ है, ठीक है। अब आइए इस पैराग्राफ को पढ़ते हैं कि all the members of that committee are educated persons whose speech would pass as correct and refined in any society or any employment in London. Our chairman is the poet laureate who is not only an artist whose materials are the sounds of spoken English but a specialist in their pronunciation. One of our members is Sir Johnston Forbes Robertson, famous not only as an actor but for the beauty of his speech. I was selected for service on the committee because as a writer of plays I am accustomed to superintend though their rehearsals and to listen critically to the way in which they are spoken by actors who are by profession trained speakers. मतलब जिनको वो, जिनके रिहर्सल्स को वो डायरेक्ट करता था, देखता था, और वो भी एक ट्रेन्ड स्पीकर्स होते थे। Being myself a public speaker of long experience.
The committee knows as much as anyone know about English speech, and yet its members do not agree as to the pronunciation of some of the simplest and commonest words in the English language. ठीक है, इतने सारे लोग थे, सबके सब इतने एजुकेटेड लोग थे, इतने रिफाइंड इंग्लिश उनकी मानी जाती थी, लेकिन कोई भी उनमें इस बात पे एग्री नहीं करता था कि मतलब अगर सिंपलेस्ट से सिंपलेस्ट और कॉमनेस्ट वर्ड भी ले लो, मतलब ऐसा वर्ड जो आम बोलचाल में बोली जाती है उसको भी आप ले लोगे, तब भी आप ये नहीं मान के चल सकते कि वो जो मेंबर्स थे वो एक दूसरे पे राजी होते थे। ठीक है, ये चीज़ है इसके अंदर। उन्होंने दो सिंपलेस्ट जो वर्ड हैं उनके एग्जाम्पल को लेते हुए कहा, वो दो सिंपलेस्ट वर्ड थे येस और नो। येस और नो किसी भी लैंग्वेज की के जो है वो सबसे सिंपलेस्ट वर्ड होते हैं, और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं इंग्लिश लैंग्वेज की, तो हम पर्टिकुलरली इंग्लिश लैंग्वेज के ही पर्सपेक्टिव से देखेंगे। ठीक है, तो ये कहते हैं कि मैं दो एग्जाम्पल, मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, दो सबसे सिंपलेस्ट और कॉमनेस्ट वर्ड इंग्लिश लैंग्वेज के, येस और नो। अब अगर हम येस और नो की ही बात करें तो कोई भी ऐसा स्पीकर नहीं है या कोई भी ऐसे दो स्पीकर नहीं है, मेंबर हमारी कमेटी में नहीं है जो इसे सेम प्रोनाउंस करते हो। ठीक है, पर हम ऐसा कह सकते हैं कि हर एक मेंबर इस तरीके से बोलता है कि जिस कि अगर वो येस या नो को प्रोनाउंस करे तो वो इस वे में करे कि किसी भी इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री में समझ आ जाए, यानी कि इंटेलिजिबल हो, और बोलने वालों को या उन लोगों से, मतलब जो लोग मतलब बोल रहे हैं, मतलब येस और नो को, यहाँ पे येस और नो दो वर्ड के एग्जाम्पल ली है, आप किसी भी वर्ड के एग्जाम्पल ले सकते हो। कहने का सिंपल मतलब इसमें ये है कि दो जो कॉमनेस्ट वर्ड भी अगर आप उठा लो, कॉमनेस्ट और सिंपलेस्ट वर्ड भी उठा लो इंग्लिश के येस और नो के, येस और नो, तो भी कोई इन दो, इन मेंबर्स में से दो मेंबर ऐसे नहीं होंगे जो कि इन दोनों वर्ड को सेम तरीके से बोलते हो। ठीक है, लेकिन हर मेंबर इस तरीके से जरूर बोलता है कि किसी भी इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री के अंदर में जहाँ पे लोग इंग्लिश बोल रहे हैं उन लोगों के लिए वो जो शब्द हैं या वो जो प्रोनाउंसिएशन है वो इंटेलिजिबल हो। ठीक है, और बोलने वालों को उन लोगों से अलग दिखाए जो कि अनपढ़ हैं या इग्नोरेंट है। इग्नोरेंट यानी कि वो लोग जिनको इंग्लिश नहीं आती है, जो इंग्लिश लैंग्वेज से अनजान है, मतलब कि उनको जो इंग्लिश बोलते हैं या जो इंग्लिश बोल सकते हैं उनको जो इंग्लिश नहीं बोलते हैं उनसे अलग करे। मतलब कि आपको जो शब्द हैं उसकी प्रोनाउंसिएशन ऐसी होनी चाहिए बस कि सामने वाले पार्टी को समझ में आ जाए और आपको उन लोगों से अलग कर दे जिनको वो लैंग्वेज आती ही नहीं है। ठीक है, जैसे कि द टू, इसमें यही लिखा है कि the two simplest and commonest word in any language are yes and no, but no two members of the committee pronounce them exact alike.
All that can be said is that every member pronounces them in such a way that they would not only be intelligible in every English speaking country but would stamp the speaker as a cultivated person as distinguished from an ignorant and illiterate one. You will say, well, that's good enough for me. That is how I desire to speak. But which member of the committee will you take for your model? मतलब यहाँ पे ये कह रहे हैं ना कि भाई अब तुम कहोगे कि ठीक है तुमने मुझे काफ़ी कुछ बता दिया, ठीक है, लेकिन अब क्वेश्चन ये उठता है कि यहाँ पे मान लो कि कमेटी के अंदर पाँच मेंबर हैं, पाँचों के पाँचों मेंबर सही इंग्लिश बोलते हैं, रिफाइंड इंग्लिश बोलते हैं, करेक्ट इंग्लिश बोलते हैं, अब तुम किसे चूज करोगे? ठीक है, क्योंकि हमारे में आयरिश मेंबर भी है, स्कॉटिश मेंबर भी है, वेल्श मेंबर भी है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी मेंबर्स भी हैं, अमेरिकन मेंबर्स भी हैं, और जितने हैं सारे के सारे रिकॉग्नाइजेबल हैं as such by their difference of speech. कि सबके सब इसी बात के लिए जाने जाते हैं कि वो कितने अलग-अलग तरीके से बोलते हैं, और हर इंसान जो ये सारे मेंबर हैं ये सारे ही अच्छी इंग्लिश बोलते हैं, ठीक है। तो तुम किसको अप-, जो है आइडियल मान के चलोगे? They differ also according to the country in which they were born. अब आ गया ना रीजनल डायलेक्ट वाला मामला, ठीक है। तो they differ also according to the country in which they were born. Now as they all speak differently, it is nonsense to say that they all speak correctly, ठीक है। तो अब क्या हो सकता है कि अलग-अलग मेंबर्स हैं, ठीक है, अलग-अलग मेंबर्स हैं, तो अब आप ऐसे तो नहीं बोल सकते कि सारे के सारे मेंबर जो हैं वो करेक्ट इंग्लिश बोलते हैं, ठीक है। तो आप क्या बोलोगे? तो all we can claim that they all speak presentably and if you speak as they do you will be understood in any speaking English speaking country and accepted as a person of good social standing. मतलब कि, कि हमारी जो कमेटी है, G. B. SHAW बोलते हैं, उसके अंदर में अलग-अलग तरीके के मेंबर हैं, अलग-अलग टाइप, अलग-अलग तरीके से स्पीच बोलते हैं, मतलब अलग-अलग तरीके से इंग्लिश बोलते हैं, क्योंकि वो जो है वो अलग-अलग जगह से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो आप ऐसा तो नहीं बोल सकते कि सारे के सारे सही इंग्लिश बोलते हैं, क्योंकि सही इंग्लिश क्या है, है ना, किसी को नहीं पता। आप ऐसा नहीं बोल सकते कि सही इंग्लिश, करेक्ट इंग्लिश बोलते हैं। तो व्हाट यू कैन से कि all the members of the committee speak English presentably.